हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू रिक्वायरमेंट का अपडेट्स के साथ। आज का जो हमारा जो रिक्वायरमेंट का अपडेट्स निकल के आ रहा है वो NMDC LIMITED से निकल के आ रहा है। काफ़ी अच्छा खासा वैकेंसी यहाँ पे निकल के आया है। ITI diploma B-TECH candidate के लिए मैं सारा इन्फॉर्मेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह का latest technical job notification, technical related study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहता है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि ये जो रिक्वायरमेंट निकल के अप्रेंटिसशिप का रिक्वायरमेंट निकल के आया है। अगर आपको पता नहीं है अप्रेंटिसशिप क्या होता है, अप्रेंटिसशिप आपको इंडस्ट्रियल में वन ईयर के लिए आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है, जो आपको एक जो वन ईयर कंप्लीट होने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाता है, जो आपका एक्सपीरियंस के तौर पे भी काम देता है। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट है तो आपको ज़रूर वन ईयर के लिए आपको अप्रेंटिसशिप करना चाहिए, क्योंकि आपको करियर का बूस्ट करने के लिए ये काफ़ी अच्छा खासा आपको एक मौका रहता है। और ये जो अब ये रिक्वायरमेंट निकल के आया है, ये आपका जो वॉक इन interview रखा गया है, मैं आपको सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। अगर आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन नहीं किए तो telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं एनएमडीसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन में हूँ, जो इसको पोस्ट किया गया हाल ही में अभी तेईस तेईस फरवरी को इसको पोस्ट किया गया है। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन नंबर भी देख सकते हैं और यहाँ पे जो अभी निकला है requirement notification of walk in interview for apprenticeship training का, यहाँ पे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ है। यहाँ पे पहले ITI वालों के लिए बात कर लेते हैं। ITI वालों के कौन कौन से ट्रेड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे COPA, machinist, fitter, welder, mechanic diesel, mechanic motor vehicle और इलेक्ट्रीशियन कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे उनके लिए अच्छा खासा यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे उनका वॉक इन interview का जो डेट भी रखा गया है, यहाँ पे जो ITI कैंडिडेट के लिए भी अलग-अलग डेट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और इस ये जो नोटिफिकेशन है, मैं हमारा जो telegram चैनल पे भी अपडेट्स कर दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जो यहाँ पे जो कोपा कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो interview डेट रखा गया है, यहाँ पे दस, दस मार्च को रखा गया है। और यहाँ पे जो मशीनिस्ट और फिटर कैंडिडेट के लिए ग्यारह मार्च को रखा गया है, वेल्डर कैंडिडेट के लिए बारह मार्च को रखा गया है और मैकेनिक डीजल और मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए तेरह मार्च को रखा गया है और इलेक्ट्रीशियन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे चौदह मार्च को यहाँ पे उनका जो वॉक इन interview का डेट रहने वाला है। यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप का बात कर लेते हैं। ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप कौन कौन से ब्रांच वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए chemical engineering, civil engineering, computer engineering, electrical and electronics, electrical engineering, industrial engineering, mechanical engineering और माइनिंग वाले इसको अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे कितना वैकेंसी रखा गया यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उनका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उनके पास मिनिमम फोर ईयर का डिग्री यहाँ पे रहना चाहिए। और यहाँ पे उनका जो interview का डेट भी देख सकते हैं, यहाँ पे उनका पंद्रह से लेके बाईस तक यहाँ पे उनका जो interview का डेट यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे diploma कैंडिडेट के लिए बात कर लेते हैं। diploma कैंडिडेट जो टेक्नीशियन जो diploma अप्रेंटिस का रखा गया है, उनके लिए जो ब्रांच यहाँ पे रखा गया है civil engineering, electrical and electronics engineering, electrical engineering, Mechanical engineering और माइनिंग इंजीनियरिंग वहाँ पे जो उनका ब्रांच रहना चाहिए। और यहाँ पे उनका वैकेंसी देखने को मिल जाएगा और मिनिमम उनके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन थ्री ईयर का उनके पास Diploma इंजीनियरिंग रहना चाहिए। और यहाँ पे उनका वॉक इन इंटरव्यू देख पाते हैं, यहाँ पे देख सक रहे हैं चौबीस मार्च और पच्चीस मार्च को यहाँ पे उनका रखा गया है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है उनके लिए, अगर आप पहले अप्रेंटिसशिप किए हैं, यहाँ पे लिखा गया है अगर आप ऑलरेडी अप्रेंटिसशिप किए हैं तो आप इस पोस्ट को अप्लाई नहीं कर सकते। और आपका कॉलेज पास आउट का यहाँ से तीन साल का गैप नहीं रहना चाहिए, यानी कि यहाँ पे जो आपका कॉलेज पास आउट रहना चाहिए 2019, 20 और 21 कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे उनका जो एज क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं, अठारह से लेके यहाँ पे तीस साल तक उनका जो एज यहाँ पे रहना चाहिए। यहाँ पे उनका जो एड्रेस भी दिया गया है, जो आपका जो कहाँ पे यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। इंटरव्यू का टाइमिंग यहाँ सुबह नौ से लेकर शाम को साढ़े पाँच बजे तक रहना है रहेगा। और यहाँ पे जो उनका एड्रेस दिया गया है वहाँ पे Balia club, Kirandul complex, district Dantewada, Chhattisgarh में आपका यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे आप एड्रेस देख सकते हैं। इसको मैं जो पीडीएफ है मैं अपना टेलीग्राम चैनल में इसको अपडेट कर दूंगा। आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है यहाँ पे आप देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट आपका क्या क्या रहेगा, यहाँ पे बायोडाटा रहेगा और यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फोटो रहने वाला है, पासपोर्ट साइज फोटो। फिर आपका यहाँ पे जितना क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, टेंथ सर्टिफिकेट हो गया, फिर आपका जो सर्टिफिकेट आपका ITI, diploma, B-TECH जितना भी आपका सर्टिफिकेट है उनको लेके जाना है। और यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट सबका ओरिजिनल लेके जाना है, वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा। और यहाँ पे जो मेन एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, आपको वहाँ पे जाने से पहले अप्रेंटिसशिप का जो ऑफिशियल जो वेबसाइट होता है वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करके जाना पड़ेगा। जो ITI candidate है वो उनको apprenticeship India dot org O R G में उनको जो रजिस्ट्रेशन करना होगा। और जो diploma और B-TECH candidate है उनको N A T S portal में उनको वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके वो जो पेपर है उसको लेके जाना होगा। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you.